Hey guys, welcome to cooking khabir. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी लड्डू की रेसिपी, जिसके लिए आपको सिर्फ एक नारियल चाहिए और कुछ भी नहीं। बहुत ही टेस्टी लड्डू बन के तैयार होगा और बहुत ही इजी तरीका मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं और बनाते हैं इस फेस्टिव सीज़न बहुत ही टेस्टी डिलीशियस लड्डू। तो इस लड्डू को बनाने के लिए आपने नारियल लेना है, ठीक है, और इसके ऊपर की ये जो शीट होती है ना उसको निकाल देना है। फिर उसके बाद हमने इस नारियल को छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है ताकि ईज़िली ग्राइंड हो सके। उसके बाद आपने लेना है एक मिक्सिंग जार, उसमें इन सारे पीसेस को ट्रांसफ़र करना और हाई स्पीड पर इसको पहले ग्राइंड करेंगे, ठीक है। जब ये ऐसे अच्छे से ग्राइंड हो जाए उसके बाद आपने इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना है। थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालने से क्या होगा कि बहुत ही अच्छे से पिसेगा और बिल्कुल फाइन पेस्ट बनेगा इसका, ठीक है। और जो इसके अंदर ये जो लिक्विड आया है ना, यही होता है कोकोनट मिल्क। तो इस रेसिपी में आपको अलग से मिल्क की ज़रूरत नहीं है, काउ मिल्क की ज़रूरत नहीं है, हम इसी कोकोनट मिल्क में ही इस लड्डू को बनाएंगे, ठीक है। अब इसको जो है हमने कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया। अब हाई स्पीड करके आपने इसको बॉईल करना है और साथ ही में आपने इसके अंदर टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी डाल देना है, ठीक है। इसको डालकर अब आपने चलाते हुए इसको बहुत ही अच्छे से पकाना है हाई फ्लेम पर, जब तक कि इसका पानी जो है वो बिल्कुल सूख नहीं जाए तब तक, ठीक है। देखिए थोड़ी देर में ही इसका पानी जो है वो अच्छे से सूख जाएगा और कोकोनट जो है वो अच्छे से पक जाएगा। तब आपने इसके अंदर डाल देना है एक छोटा चम्मच देसी घी, ठीक है। इसको डालकर वापस से आपने इसको अब अच्छे से भूनना है, ठीक है। भूनेंगे तब तक जब तक कि ये जितने भी हमारे ये कोकोनट ना वो बिल्कुल जो ड्राई नहीं हो जाएगा तब तक, ठीक है। बहुत ही अच्छे से आपने इसको चलाते हुए भूनना है। जैसे अभी आप देख रहे हो कि ये एकदम स्टिकी स्टिकी सा है ना, तो जब आप इसको भूनेंगे और जब ये अच्छे से भुन जाएगा तब देखिए इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी हो जाएगी, ये बिल्कुल पाउडरी जैसा होने लगेगा। लेकिन इस टाइम पे क्या होगा कि हमारा कोकोनट जो है वो अच्छे से भुना हुआ होगा, पका भी है और इसके अंदर चीनी भी डली हुई, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि फ्लेम को स्लो कर देना है और इसको जो है कोकोनट को कढ़ाई में से निकालना है। अब इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे थोड़ा सा ही मावा, ठीक है। अगर आपके पास मावा नहीं है तो यहाँ पर आप मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर पर मिल्क पाउडर को डायरेक्ट आप इस कोकोनट वाले मिक्सचर में डाल के उसको मिक्स करें, ठीक है। अगर आपने खोया लिया हुआ है तो इसको हमने थोड़ी देर तक भूनना है। जैसे ही खोआ जो है वो मेल्ट होने लगेगा तभी आपने इसके अंदर ये कोकोनट वाला जो अभी हमने इसको भुना हुआ था वो डालेंगे और इसको बहुत ही अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे जब तक कि ये डो के फॉर्म में नहीं आ जाएगा तब तक, ठीक है। थोड़ी देर मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से भूनने के बाद आप देखें कि ये बिल्कुल डो के फॉर्म में आ रहा है। अब आप चाहें तो इसकी बर्फ़ी भी बना सकते हैं, ठीक है, पर मैं यहाँ पर इसका लड्डू बना रही हूँ। तो इसके जब ये थोड़ा रूम टेम्परेचर पर आने लगे तब आपने इसको लड्डू के शेप में दे देना है।
अब यहाँ पर फ्रेगरेंस के लिए आप चाहें तो इलायची पाउडर डाल सकते हैं या फिर कोकोनट की भी स्मेल बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, तो आपको कोई भी स्मेल डालने की ज़रूरत नहीं है। या फिर आप चाहें तो इसमें केवड़ा इत्र भी डाल सकते हैं जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तब, ठीक है। तो लीजिए, बहुत ही इजी लड्डू बन के तैयार है। इसको बनाना वाकई बहुत ही ज़्यादा इजी था और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। आप भी एक बार इस तरीके से मिठाई ज़रूर बनाएं। I am sure आपको भी ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। अगर आपको मेरी वीडियो और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। Thanks for watching.